नमस्कार दोस्तर फिर एक वार हम आपके सामने संस्क्रत काक्षा दस राज फान की जो गूर की किलास है उसका दुत्य पार्ट सामने लिखे आए हैं जिसका नाम है संगे सक्ति संगे सक्ति का मतलब होता है संग्ठर में सक्ति होती है और इस पार्ट में वताय गया है कि जो ये पार्ट है नीती साहित से हैं तो उपदेश से लिया गया है और इसमें वताय गया है कि जो संगे होती है जो संग्ठर होता है उस संग्ठर में इतनी सक्ति होती है कि कोई भी कार्य किसना भी कठिन क्यों ना हो वहे भी सरल तरीखे से पून किया जा सकता है तो इसमें हम यह बताएं कि जैसा कोई भी कार्य है इसमें पंडेटर नाराण सर्माजी बताते हैं कि वहे सिख्षा देते हैं कि पाठली पुत्र का जो राजा था उस राजाग संतान आपस में लड़ते हैं जगड़ते हैं और वो उनको ग्यान देते हुए समझाते हुए एक कथा उनको सुनाते हैं और वही कथा हम आपकी सामने तरस्त करने जा रहे हैं कि जैसे संगतन होता है हम कोई भी कार्य अगर संगतन से कर रहे हैं तो संगठन से कार्य किया हुआ बड़े आसान, सरल, सरस और चुपन तरीका से खूर हो जाता है इसमें उन्होंने अनेक प्रकार से कुछ पक्षियों को पात्र बनाते हुए संगठन के वारे में समझाया है और इस पार्ट की जो भासा है वह सरल, सरस और फूल रूप से सरल है इसमें उन्होंने अनेक पश्वों की जो कथाएं हैं, कहानियां हैं लिकी हैं और इन्ही कारण वे हैं इस संसार में, जगत में या पात्री पुत्र राजा के राजे में पृस्वी प्राक्षिए हैं और उन्होंने इसी पार्ट की माध्यम से बताया है और उन्होंने अनेक चार प्रकार के हुद हितो उपदेश लिखे हैं जिनमें से पहला मित्रालाव, सुरहेदवेद, विग्रहे और संदी हैं इन्ही के आधार पर हम आपको बताएंगे के संगे सकती हैं ये आपका पाद नमाद दूसिया संगे सकती, संगे का मतलब मैंने आपको अभी बताया विकिन खट दवार बताता हूँ संगे कहते हैं संगठन, सकती कहते हैं सकती होती है ये इस बात का मूल है और उसके जो रचिता हैं जो इनके जो लिखने वाले हैं वो हैं नाराण सर्मा पंडे ये इनके रचिता हैं इन्होंने इस पार्ट को जो संगे सकती पार्ट है इन्होंने इस पार्ट को लिखा है और इस पार्ट में वही बताया है जो संगठन में सकती होती है ये कुछ नहीं है बस उने पक्षियों के आधार पर पक्षियों को पात्र बनाते हुए जो पात्री पुत्र की राजा थे उनके पुत्रों को समझाया है किस प्रकार से आपको रहना से इसमें कुछ नहीं है एक कहानी है छोटी सी कि कहानी में क्या होता है कुछ पक्षी होते हैं इसे इसमें तेरे ख़र कभूतर है और एक सिकारी आता है वहे सिकारी पक्षियों को पकड़ने के लिए अपना रूजगार के लाने के लिए जाल को विच्छाता है जंगल में जाके और जाल विच्छा कर उसमें कुछ चावल के कड़ों को डाल देता है तो जैसे ही वहाँ से उस जंगल के अंदर से कुछ पक्षी कभूतर ऊपर से उड़ते हुए जा रहे थे और जो चावल के लूही कभूतर थे वे उन चावलों के कड़ों को देखकर नीचे उतरने का प्रयाद करते हैं तभी अभुतरों को राजा उनको समझाता है उनसे कहता है कि इस और निर्जन बन में जो निर्जन बन है इसमें जो ये चावल है कैसे संभभ हो सकते हैं यहाँ पर तो कोई इंसान ने रहता है कोई जीव जन्तूवी नहीं है लेकिन यह चावल कहां से आगा इसमें किसी के कोई चाल है लेकिन जो कवुटर थे चावलों के लोगी वे उसकी वाद नहीं मानते हैं उससे बुरावला कहते हैं उससे दिक्तारते हैं उसका अफमान करते हैं और वो उन चावलों को खाने के लिए आके बैठ जाते हैं तो जैसे ही वो वहाँ पर वैठे थे तो जाल चावलों को पत में चपड़ा था और वो उसमें फश जाते हैं तो जैसे ही वो फशे हुए थे और कबुतर जिसने कबुतरों की राजा की अवेलना के थे उनको दिखका रहा था, बुरावला कहा था वो उस्सो बुरावला कहते हैं अफमानित करते हैं उनकी बात को सुनकर कबुतरों को राजा उनको समझाता है वो कहता है जो कुछ होना था वो हो चुका अब आपको किसी से कुछ कहने की कोई जवगत नहीं है तो वो कहता है कि तुम थोड़ी देख इंतजार करो मैं आपको कोई उपाय तरीका यहां से निकलने का बताता हूँ तो कुछ समय वाद कबूतरों के राजा ने कहा कि से कारी आ रहा है आप ऐसा करें शवी एक साथ इस जाल को लेकर उड़ जाएं तो शवी कबूतरों ने ऐसा ही किया शवी ने उड़ान वरे और उस जाल को लेकर उड़ दें उस जाल को लेकर उड़ते हुए कबूतरों को उस से कारी में देखा और उनका पिस्छा किया लेकिन कुछ समय वाद वहे जाल और कबूतर से कारी की आँखों के आगें से उजल हो गए अर्थास दिखाई देना बंद हो गया तो शिकारी वापस लोड़ा है इसलिए इसमें यही सिख्छा यही ग्यान दिया गया है कि आपको किसी प्रकार से अलग ना रहे कर संगठन के साथ एकित रहने के साथ कारे करें इसमें एकटा रहने से संगठन वनाने से किसी प्रकार का जो कारे होता है वहे पूर्ण रूर्प से सिख्छ दोल जाता है तो अब हम आपको पिस्तार से पार को पड़ाते हैं देखें अस्ती गोदावरी सीरे विशाल सामली करूँ अस्ती है गोदावरी गोदावरी नदी के सीरे किनारे पर विशाल वहुत वड़ा सामली करूँ सेमल का पेड़ गोदावरी नदी के किनारे एक बहुत वड़ा सेमल का पेड़ है नाना अधी देश आगत्ते है नाना अधी अनेक अधी देश आगत्ते है देश और दिसाओं से आकर रात्रव रात्री में पक्षिण तत्र निवसंती पक्षी यहां निवास करते हैं अनेक देश और दिसाओं से पक्षी आकर यहां पर निवास करते हैं अस कराचित अवस्तिम्यां रात्रव अस्तांचल चुड़ाविने भगवते कुमंदनीन आई के हैं चिंद्रमती लगू नाम के हैं नाम हां व्यास प्रवद्ध अस लेकिन कराचित किसी या कोई अब शामने रात्रव की रात्री के समाप्त होने के समय अस्तांचल चुड़ाविने अस्तांचल समाप्त होने भीत जान से समय लटकते हुए भगवती कुमुद्नी के नायक देवी कुमुद्नी के स्वामी चंद्रमती चंद्रमा दिखाई देता है लगू पत नाम का उस समय लगू पत नाम का वाश प्रुवधर वाश तो कहते हैं कोवा प्रुवधर कहते हैं जागा लेकिन रात्री के समाख सो होने के समय आकास में चंद्रमा क्यों कुमुंजनी का स्वामी चंद्रमा है वहे लटका हुआ दिखाई देता है उस समय लगुपद नाम का कोआ जागा कृताम कहते हैं के लिए ये कहते हैं दूसरे आयतम कहते हैं आते हुए व्यादम कहते हैं सिकारी को पस्यतम कहते हैं देखा यम्राज के समान दूसरे सिकारी के रूप में आते हुए देखा या इस सिकारी के सकते हैं कि सिकारी को दूसरे यम्राज के समान आते हुए देखा सम अवलोके एचिंत्याद सम कहते है उसे अवलोके देखकर एचिंत्याद सोचता है उसे देखकर सोचता है अध्य काते एव अनिस्ट दर्थन जातम अध्य आज प्राते वो सुवे से ही अनिस्ट दर्थन अनिस्ट के दर्थन जातम हुए है कि आज सुवे से ही अनिश के दर्तन हुए हैं जिसे हम अशूत बोलते हैं अशूत का मतलब कि जिसे हम किसी वज़ जब सुवे सुवे मुह देख लेते हैं और हमारा दिन बुरा जाता है या अशूत घटना हो जाती है या हमारे साथ कुछ अनहोनी हो जाती है ने जाने किम अवनितम दर्शती ने नहीं जाने जाने किम कहते हैं कि अभद्र या बुरा अनिष्ट दर्शती देखना पड़ेगा आज को वैसे ही अनिश्की दर्टन वे ने जाने आज क्या वरा देखना पड़ेगा अते सन अनुसर्ण किर्म है व्याकुल चलते है सन अनुसर्ण किर्म है उसका अनुसर्ण करते हुए या उसके पीछे चलते हुए व्याकुल चलते है व्याकुलता से चल देता है उसका अनुसर्ण करते हुए जैंसे वो सिकारी जा रहा था उस सिकारी को जाने के साथ कि पीछे चलते हुए व्याकुलता से चल देता है अध तेन व्याधेन तंडन करान व्यकारे जालम विस्तिनम अध तेन लेकिन तेन उसने व्याधेन सिकारी ने लेकिन उस सिकारी ने चंडुल कान चावलों के तुकडों को विक्रे कर जाल को विस्टिलियम खैला दिया लेकिन उस सिकारी ने चावलों को विखेर कर उसके उपर जाल को फैला दिया से चे प्रिछन्दों वुत्वा इस तते से वहे चे और और वहे प्रिछन्दों छुपकर वुत्वा होकर इस तते दुबख जाता है और वहे छुपकर दुबख जाता है तस्मिन एव काले तस्मिन एव उसी समय ही काले कहते हैं समय चित्र ग्रीव नामा उस समय ही किस समय ही जब वो चावनों को विखेर कर उनको पर जाल को फैला देता है और दुबग जाता है उस समय ही चित्रगीव नाम का कपोतराज कभूतरों को राजा से परिवारो अपने परिवार के साथ विच्णी केता है उड़ता हुआ विश्टरपुतान उस जगे से इतान केता है उन्होंने चंडुलकनान चावलों के लोवि अवलों के मातान केता है देखा जैसे ही कितवीर नाम वा कवुतरों को राजा अपने परिवार के साथ उड़ता हुआ जाता है तो वह जो और जो चावलों के लोगी कवुतर थे उन्होंने उन चावलों को देखा कवुतरों के राजाने केंडूल करान लुगदहन चावलों के लोवी कवुतरों के परिशी अहा और देखकर कहा कवुतरों के राजा ने चावलों के लोवी कवुतरों की ओड़ देखकर कहा क्या कहा देखें कुतो अत्र निर्जने वने कंडूल करान संबभे कुतो अत्र कहा अत्र यहां कहा ते यहां निर्जन बन में जो निर्जन बन है निर्जन बन का मतलब निर कहते है विना जन कहते है व्यक्तियों के विना व्यक्तियों वाला जो बन होता है उसे निर्जन बन कहते है कि कहा इस निर्जन बन में चंजुन करान जो चावल है संभव कहते है संभव है कि इस निर्जन बन में मैं कुछ सोचता हूं तक कुछ समय के लिए रुकिये वद्र इदमने पश्यामी भद्र का मतलब होता है कल्याण मैं नहीं पश्यामी देख रहा हूं कि मैं इसमें कल्याण नहीं देख रहा हूं कि मैं इसमें कल्याण नहीं देख रहा हूं किसमें कल्याण नहीं देख रहा है कि जब भाई निर्जन बन में अगर चावन मिल रहे हैं तो उसने कहा कि इसमें कुछ किसी ने कुछ दोका किया है कि भाई निर्जन बन में चावन कहां से आगए कि वो कहता है कि मैं इसमें कल्जान में देख रहा हूं बहला ही नहीं देख रहा हूं सर्वता विचारित हम कर्मने कर्तव्यम सर्वता हमेशां ए विचारित हम विगर विचारे कार्यम ने कर्तव्यम कार्य नहीं करना चाहिए हमेशां विगर विचारे कार्य नहीं करना चाहिए एतत वचनम सुर्थवा एतत यहे वचनम वचन सुर्थवा सुनकर यहे वचन सुनकर केस्चन का पोर्थ सेर करन अहां एक ज़ता कोई कवुर्थ उसका उफास करता हुआ भोला मजा कुनाता हुआ भोला क्या भोला इसी ग्रणी कर संतुष्टू क्रोजता नित्य संक्रता इसी इश्या करने वाला Nh background करने वाला जो संतुस नहीं होता है संतुस नहोने वाला क्रोध करने वाला नित्या संकित है हमेसा संका करने वाला पर वागय जी भी दूसरे के वागयों पर जीवत रहने वाला चे सड़ेते और सड़ेते कहते हैं छे रोसों वाला दुख कहते हैं दुख का वागिन कहते हैं वागे होता है जो इशा करने वाला ग्रहना करने वाला संतुषने होने वाला प्रोध करने वाला हमेसा संख्या करने वाला दूसरे जीवों के वागे पर जीविद रहने वाला हो की होता है या दुख का वागी होता है या दुख प्राप्त होता है कद्स रुद्वा इस प्रकार सुनकर कपोदर से कबूतरों के राजा के संका कहते हैं संका च्छे कहते हैं और अनादर से कहते हैं अनादर करके सर्वे सरी कपोदर सत्व विश्चहा कबूतर वहां वैड जा इस प्रकारDe सुकर קवूत्र fortunate की संठा करके और अनादर करके सवी कवूत्र वहाँ पर वैड जाते हैं अनन्तरम सर्वЕ जाले अनन्तरम केते हैं उसके वाद में सर्वे सभी ुसके वाद में दाभी सभी किसके वाद सबिकभुकतर उस जाल में बंद जाते हैं या पस्जाते हैं सत्व यस्त है वचनाथ , जिसके वचनों को कद्वाभस्तम सर्वेत्रिसक्रूवंटी, जिसके वचनों को वानी को सुनकर विपते ठे उसका त्रिसकार करने चालू कर देते हैं दिक्कारते हैं सक्ते श्रिसकारम श्रिसकारम को श्रिसकारम को ईसका दोस-दोस इसमें इसका कुई दोस नहीं है विपत्त काले विपत्ती के समय विश्मे एववका पुस लक्षनम आश्चरे ही कायर कुर्ष का लक्षन होता है विपत्ती के समय आश्चरे ही कायर कुर्ष का लक्षन होता है कर अत्य धहरेम अवलंगे है तब यहां धहरेम कहते हैं धहरे हिंबत प्रतिकारम चिंत्याम मैं कुछ उपाय सोचता हूँ इस समय या इस छण आप कुछ बहरे रखे ता सली रखे हिम्मत रखे मैं यहां से निकलने का कोई उपाय सोचता हूँ इदम इयम एव इस समय ही क्रियताम की दिया जो मैं कहता हूँ इस समय आव वही कीजिए सर्वे एक चित वे एक चित वे इकटे होकर संगठन बना कर जालम आदा उड़ियताम जाल को लेकर उड़ जाएगे उसने क्या कहा कि जेते मैं कहता हूँ वैसा ही की दिया कि आप इखट्ते हो कर या संगठन बना कर या एक साथ जाल को लेकर उड़ जाएगे। इती विचित्य एसा या इस प्रकार का विचार करके सर्वे सभी पक्षिणे पक्षे इस प्रकार विचार करके सभी पक्षे जालम आधाय पतिदहा जाल को लेकर उड़ जाते हैं। उसके वाद में वह सिकारी कौन का सिकारी जो जाल को विचा कर उसमें चामलों को दिखे कर छुप जाता है वही सिकारी सो दूराद दूर से ही जालाद जाल को अपरनकान ले जाते हुए तान उन उनका मतला उन कवुतरों को अब लोग के देख कर पच्चात पीछे दावन अक्रोद दोड़ना प्रारम कर देता है उसके वाद में जहे सिकारी दूर से ये जाल को ले जाते हुए उन कबूतरों को देखकर उनके पीछे दोड़ना प्रारम कर देता है सदस्त तेसू कुछ समयवाद उन चक्षू विशे प्रांद कीशू आँखों से ओजल हो जाने पर तिखाई ना देने पर पक्षे तो पक्षियों के से वहे जादो सिकारी निबरत है लोट आता है कुछ समयवाद या कुछ वहे उनके पीछे जाने के वाद जब पक्षि उसके आँखों से ओजल हो जाते हैं दिखाई ने देते हैं तो वहे वापस लोट आता है पक्षियों के आँखों के आगे से ओजल हो जाने पर वहे वापस लोट आता है अते एव उच्यते इसलिए कहा गया है अते इसलिए एव ही उच्यते कहा गया है इसलिए कहा गया है क्या कहा गया है अब देखाई इस पार्ट का पूरा सारांज जब भी कोई वैक्षा आती है या आपको शिसम पूसा है कि इस पार्ट का सारांस लिखे संगे सकती है जैसे आ गया संगे सकती जो संग्य सक्ति है इसका सारांच क्या है तो आप सारांच क्या है इस संग्य सक्ति का सारांच इस जो इस लोग नीचे दे रखा है इस इस लोग में बताएं आप धान रखें कि कोई भी या कुछ भी आप लोग जब हिंदी वैठ्थे करते हैं कुछ भी करते हैं सबसे पहले क्या होता है? सबसे सबसे पहले आप लोग प्रिचंग लिखते हैं देखे ज़रन्स अलपानापी अलपानापी कहते हैं छोटी छोटी वस्तुनाम वस्तुओं से भी संगती कहते हैं एकटा करने पर छोटी छोटी वस्तुओं को एकटा करने पर संगतन करने पर एकितित करने पर कार्यम साधिकाहा कार्य सिद्ध हो जाता है छोटी छोटी वश्यों के खटे करने पर भी कार्य सिद्ध हो जाता है जैसे नीचे स्वाई को धाने रहा कैसे सिद्ध हो जाता है कैसे कार्य पूरा हो जाता है देखे त्रणई, त्रणई कहते हैं जो सिंके होते हैं रेशे होते हैं, धागे होते हैं गुरत्व उठ्पन नहीं, गुरत्व कहते हैं उस में गुरु उठ्पन करने पर, बल लगाने पर, छोटे-छोटे दाइवो में बल लगाने पर बन यते, बन जाता है मद दंत में, मद मस्त हाती, छोटे छोटे, तिनकों में बल लगाने पर, मद मस्त हाती भी बन जाता है, अब आप लोग कहेंगे कि धागों से, तिनकों से हाती कैसे बन जाता है? इसने यही बताया गया है, संगे सक्ती, संगठन में सक्ती होती है, कि जब हम छोटे छोटे धागे होते हैं, जब उनमें हम बल लगाएंगे, तो क्या बनेगी? रस्ती बनेगे, जब रस्ती को और जोड़ेंगे, तो बड़ी वाली रस्ती बनेगे, जो बड़ी वाली रस्ती उससे हम जब हाती होता है मद मज़व हाती होता है उसको विवान करते हैं इसका कारानिक यही है कि कोई भी कठिन से कठिन कार्य है छोटे-छोटे वस्कूओं के दारा छोटे-छोटे लोगों के दारा कमजोर लोगों के दारा जब वो इकठ्टे हो जाते हैं संगठन के साथ क कठिन से कठिन भारी से भारी कार्य भी फूर्ण हो जाता है, तो ये आपका संगेत शक्ति, संगेता में शक्ति होती है, नाराण सर्मापंडित है, इसके द्वारा राचित है.